अब जैसे भगवान का जन्म हुआ तो जन्म के बाद नामकरन संसकार क्यों वही जन्म के बाद एक संसकार होता ना नामकरन संसकार अनप्रासन संसकार हमारे हां हिंदू सनातन संसकृती में संसकारों का नियम है की नहीं बोलो तुम लोग भी कराते होगे ना, नामकरण, अनप्रासन, आदी-आदी बहुत संसकार हैं, लेकिन मुखरूप से आप देखिए भगवान राम का नामकरण संसकार, जन्म के बाद क्या हुआ, नामकरण संसकार, नामकरण संसकार में वसिष्ट जी महराज को विशेश रूप से आमंत्रत किया जैसे ही वसिष्ट जी महराज आये विसे सम्मान हुआ एक बड़िया दिब आसन ने उनको उस पर बिठाया गया दसरत जी महराज ने चरनद होए और समस्त तीनों रानिया महराज दसरत वसिष्ट जी महराज की गुरदेव की आरती उतार रहे हैं उनका वंदन कर रहे हैं वो कहे गुरदेव आपके आसिरवाज से ये पुत्र हुए हैं आप कृपा करेके इनका नाम रख दो नाम रख दो अब जैसे ही बसिष्ट जी से का नाम रखो तो बसिष्ट जी थोड़ी देर तो देखते रहे राम जी को कहे गुरदेव नाम रखो आप तो दे इनके बहुत नाम है अब यही समझ भी नहीं आ रहा कौन सा घोसित कर दें। इनके नाम बहुत है लेकिन यह पता नहीं चल रहा कौन सा नाम घोसित करूं। इनके नाम अनेक यनूपा मैंनी जिकहा हूं स्वमतियन रूपा। अब मैं अपनी मती के अनुसार बता रहा हूं कि इनका क्या नाम रखना चाहिए। कृपा करके आप अपकी मती में जो नाम आ रहा हो वही नाम आप रख दीजिए। गोसामी जी कहते हैं धरे नाम गुरु विर्दे बिचारी। गुरु जी ने विचार पूरवक नाम रखे हैं क्या नाम रखा। देखो गुरु विचार पूरवक नाम रखे हैं ना। और विचार करना ही चाहिए नाम पर। जन्म किस समय हुआ है। गुरु की दिब दृष्टी भी हुआ करती है प्यारे। जो पहले के गुरु हुआ करते थे तपस्वी उनके दिब चक्षू होते थे दिब दृष्टी होती थी। एक सिकंड का भी जन्म में अंतर नहीं रहता था ऐसा जन्मांग तयार करते थे। अब तो ऐसा जन्मांग तयार होता है कि बेटा हुआ बारा बजे और साड़े तीन बजे का जन्मांग तयार करते थे। आप बताओ, इतने अंतर से जन्मांग फिर कहते हो महराज, जन्मांग में कुछ लिखा है, हो कुछ रहा है, ऐसा लोग कहते हो, लिखा कुछ है उसमें, हो कुछ रहा है, ये क्या है, ये है क्या, मैं जोतिस को नहीं मानता हूँ, फिर लोग ऐसा कहने लगते हैं, मैं नहीं मा बनाने वाला गड़वड था और जिसके सामने जन्म हुआ वो बताने वाला भी गड़वड था उसको भी बताना चाहिए था क्यों भई लेकिन समझ में एक बात बताएं आपको जन्म जब हो रहा था तो जन्म देने वाला तो जिंदगी मौत की लड़ाई लड़ रहा था उस से सिकंद घंटे दिखाई दे रहे थे क्या जल्दी बोलो उस समय जिंद्गी मौत की लडाई हो रही थी संघर्स चल रहा था उस समय मिनट घंटा दिखाई देंगे सोचो जल्द विचार करना सिधी सी बात ये है ध्यान से सुनो मेरी बात को प्रेम पूरवक सुनो प्यारे जन्म जैसे ही हो बेटे का जोतिस का सम्मान अपनी जगए है बनाने वाले का सम्मान अपनी जगए है सिधी सी बात जिस समय भी जन्म हो रहा हो उस समय जब जन्म हो र लो आ जाते हैं कि नहीं अनंत कश्ट एक साथ आ जाते हैं एक बिच्छू के काटने में कितना दर्द होता है फजारों के काटने का दर्द उस समय शुरू होता है प्यारे उस समय मैं कहता हूँ सीधी सी बात है कि जन्म जिसका हो रहा है वो तो है जन्म देने वाले को भगवान के हाथों में अपनी जिन्दगी सौप देना चाहिए वही भाग विधाता है वही भाग का निर्मान करेगा और जो भाग का निर्मान करेगा वह उची रक्र्षा भी करेगा बोडो करेगा कि नहीं तो सीधी सी बात यह है कि उस समय पूरी जिद्गी भगवान के हात में सौंप देना चाहिए कि ऐ जन्म देने वाले अगर तुझे बचाना हो तो बचाले ऐ जन्म देने वाले तुझे बचाना हो तो बचाले मेरा जीवन तो तेरे हाथ में है मेरा जीवन तेरे हवाले मुरलिया बाले पता नहीं कोई गीत है ना अब हमें पूरा तो नहीं आता है लेकिन गाते हैं लोग मेरा जीवन तेरे हवाले मुरलिया बाले बस भगवान के हाथ में अपना जीवन समर्पित कर दो बस तुम्हारा जीवन धन्धन हो जाएगा तो आज सुनिए परमात्मा ही स्वेम आ गया और गुर्देव जो है यही सोचें कि इनके नाम अने का नूपा क्या नाम रखूँ फिर वसिष्टी जी ने सो समझ के कहा है क्या कैसो जो आनंद सिंधू सुख राशी और सी करते ही ट्रैलों के सुपासी कहा दसरत यह जो पुत्र के रूप में तुम्हारे सामने खड़े हैं यह पुत्र नहीं है यह तो पुत्र बने हुए कहें महराज कौन है कहें यह परमात्मा है लेकिन पुत्र बन के आगया है बोलो सही बात कही नहीं कहीं बसिष्टी जी की आँखों में आशू आगे का दसरत तुम्हारे बन्स का में प्रोहित कर्म लोब के कारण नहीं कर रहा था महराज इक्ष्वाकु से लेकर के जब से तुम्हारा बन्स चला है महराज इक्ष्वाकु से लेकर के अभी तक में प्रोहित कर्म करता आ रहा था केवल यही दिन देखने के लिए इस बन्स में प्रमात्मा अवस्थ आएगा प्रगठ होगा और तुझे दर्शन करने का सौभाग प्राप्त होगा बसिष्ट आज तेरे जीवन का यही तो सौभाग है कि आज प्रमात्मा खड़ा है प्रमात्मा खड़ा है तुलसीदाजी केते अवधेस के बालक चार सदा तुलसीमन मंदिर में बहरें तुलसीदाजी बोले मेरा भी जीवन धर्न हो गया आप कहोगे माराज तुलसीदाजी उस समय थे ही नहीं पता नहीं आपनों भांग खाके कथा कहते हो क्या अरे भांग नान हम खाते ही नहीं भांग का है खाते हैं भांग हमने देखी जरूर है लेकिन खाई नहीं कभी कभी लोग सुराजत्री के दिन कहते माराज परशाद थुड़ा ले लो बीजिया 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 बीजिय या बिस्क नहीं प्या है, संकर जी एक ऐसे देवता हैं, कि जिन्होंने पूरा समुद्र से निकला हुआ, जितना बिस्क निकला था, सब पी गए, और तुम लोग बच गए, मरा ही गए होते हो सब गए, ऐसा बिस्क निकला है, जितना बिस्क निकला है, जितना बिस्क निकला है, आपस में, कि जिस से बिस्क निकल पड़ा है, क्यों भई, और अगर बिवाद कर नहीं है, तो परिणाम बिस्क निकलेगा, तो उसको कौन पिये, उसको कौन पिये, इस पर भी विचार करना चाहिए, क्योंकि बिवाद में बिस्क निकलता है, क्यों भाई विवाद में बिस निकलता है बाद में अमरत निकलता है कब जब विवाद संबाद में बदल जाता है तो अमरत निकलने लगता है प्यारे लेकिन जब विवाद की कंडिशन होती है तो बिस निकलता है बोलो निकलता है कि नहीं तो पहले क्या निकला बिस निकला एक लंबी जुआ जैसे काली-काली, निकली बिस्की, तो सब देखते रहे हैं, कहें अब तो पासई में आ रही है, इसको पीओ-पीओ-पीओ-पीओ कहें, कौन पीओ metdown, मर inh — मर है कोई, पीके बिस्क निकल रहे हैं, सुनो, सब भगवान का इस्मरण करने लगे संकर जी का सब संकर जी का इस्मरण करने लगे नारद जी उसके पहले पहुँच गए क्योंकि पत्रकार है न जब कभी कोई ऐसी इस्थिती परिस्थिती होती है घटना घटने लगती है तो पत्रकार पहले पहुँँच जाते ही कि निक... तो नारच जी में एक शमता है कि नारच जी प्रगट होते हैं और वायू जो चलती है ना वायू का वेग कितना होता है याद रखना वायू के वेग से भी बड़ा वेग नारजी का है सीधे नारजी प्रगटई ही हो जाते है अभी जैसे दिखाई दे रहे हूं की मड़ मड़ा में कवरदा वालों को लगेगा यहाँ तुरंत हवा नहीं पहुँच पाएगी नारजी पहले पहुँच जाएंगे इतना वेग है नारजी में नारजी साधरन नहीं है यह बरदान प्राप्त हैं इन्हीं को ऐसा बरदान मिला है प्यारे कि वायू से ज़्यादा वेग होगा नारजी आपका और एक और उनको वर्दान मिला है क्या कि हर पार्टी में तुम्हारा सम्मान होगा चाहें देवताओं की पार्टी हो चाहें देतों की पार्टी मतलब पक्ष विपक्ष दोनों में तुम सम्मान हासिल करोगो और नारच जी की यही विशिष्टा है, बोलो है कि नहीं, आजकल के पत्रकार तो पार्टी बाद में बन गए, बोले वो अख़वार तो साथ बेजीपी का है, बोले वो अख़वार कांगरेस का है, क्यों, वो अख़वार बोले वो सपा का है, वो अख़वार बोले वो भपा भपा पता नहीं कौन सी पाइटी है भपा है कि बसपा बसपा हम भपा कह रहे हैं बसपा का है उले इनका है उनका खबरदार नारजी ऐसे हैं किसी भी दल में पहुंच जाएं चाए देतों का जल हो चाए देवताओं का दल हो चाए संत दल हो चाए तुलसी दल हो कोई भी दल नारज जी पहुंच जाते हैं, आईए नारज जी, आईए आईए, स्वागत है, आईए, वैठी, वैठी, स्वागत है, वाँ, धन है, आप अधार गए, हम सब धन हो गए, ऐसा राक्षास में बोलते हैं, गजब की बात तो यही है, तो नारज जी प्रगठ हो गए, नारज ज हैं लिए देवताओं से का तुम लोग पीलो नु देवता बोले जब एक बात लुकाछ कर रह रहे है राता बिश्पी एसए है धाहे कि आलिवय वह अगिन दंक्सि द्राइह कहा प्रमोशन नहीं चाहिए इसा जैसा yogy का मुंई तो सबोसर्द फायदे का बताओ अक्षे लगए किसी से का जा जाए कि तुम राष्ट्पती बनोगे कि कि काएच्छा बनेंगे हाँ लेकिन राष्ट्पती बनते ही तुम्हें फांची दे दी जाएगी तो जो कोई आपया कि nous धे जारा किसेत AOG हम तो नहीं चाहिए, क्यों भई, ऐसा महादेव बनना किस काम का, कि बिस पी के मर जाएं कि महादेव, महादेव नरच जी ने का, देखो हम तो कह रहे हैं, अगर पीना हो तो पीलो बन जाओ महादेव, चका चक पीओ, पीओ, देखो हम ने कहा कि हमको महादेव नहीं बनना है, राक्षिसों ने कहा कि हमें तो महादेव की केवल उस समय तपस्या करते हैं, तब जरूद पढ़ती है काई कौन, अभी तो कोई महादेव है नहीं, अभी तो खाली भगवान संकर है, संकर की तपस्या करते हैं ये शुजी के लिए तपस्या करते हैं शुजी से बरदान पाने के लिए तपस्या करते हैं अभी महादेव नहीं है अभी तो केवल संकर हैं भोले हैं प्रलेंकर हैं जंगरूधर हैं जतादर हैं गंगाधर हैं हर हर संकर तमाम विसेश्टा हैं ना इनके न सब अनात हो जाओ इए दो पूरा संसार या नातना हो जाएगा तो कहा कि सब का नात है बिश्वनात कौन है बिश्वनात बिश्वनात ममनात पुरारी त्रभू अन मही मा व्यद्ट तुम्हारी विश्वनात ममनात पुरारी त्रहुमन महिमा विदुत तुमारी कहे कि सीधी सी बात है विश्वनात जी का आवहन करो तो विश्वनात जी जैसे ही आएंगे तैसे ही वो सब को बचा लेंगे ऐसा विश्वास सबने आवाहन किया विस्वनात जी का विस्वनात जी प्रगट हो गए अच्छा एक बात बताएं देवता भी विस्वनात जी को मानते हो दैत भी जितने बरदान मिले हैं राक्षसों को वो लो किसके द्वारा मिले मिले की नहीं मिले संकर जी के द्वारा और जो राक्षास बच गए उनको ब्रह्मा जी दे दी तो संकर और ब्रह्मा सबसे ज़्यादा संकर जी ने अच्छा वो लो रावर्ण ने सबसे ज़्यादा बरदान किसे लिए थे हाँ अब बोल गए आप चुकि सब कथा सुनते रहते हो ना इसलिए सब को मालूँ है कहे भगवान संकर संकर के प्रगठ हो गए राक्षासों ने भी कहा बचाओ देवताओं ने भी कहा बचाओ दैत भी बोले बचाओ देवता भी बोले बचाओ संकर जी बोले समस्या क्या है काई समझ से ये है कि ये विश्की जौाल नकल रही है अगर ये जौाल का प्रभाव बढ़ता चला गया तो सब जल के खाक हो जाएंगी क्योंकि जहर का काम क्या है जला के खाक करना जो जहर पीते हैं उनका शरीर अंदर से जल जाता है जल जाता है ना जो जहर पीते हैं जलई जाता है सरीर उनका बहुत घटना है ऐसी घटी लोगों ने देखी बचते तो नहीं है बड़ा मुश्किल होता है बचान अच्छा जहर पीने वाला किसी प्रकारत से अगर बच भी जाए तो जिंदगी हमेशा के लिए बेकार हो जाती उसकी सारी अंतरियां पंतरियां प्रभावित हो जाती है फिर वो स्वस्थ जीवन कभी जीता नहीं है इसलिए बिस पीने वाले को तो बचने की कोशिस ही नहीं करना चाहिए मरा जाना चाहिए पहली बात बिस पीना नहीं चाहिए क्यों भाई बिस पीना नहीं पीने की क्य जूस इवे नार का जूस है ये सब पियो डिशक क्या पीना है बिसको और पियो तो फिर मरो फिर जंदा रहने की जरुफ़त ज्या है महुआ का जूस अलग होता है अच्छा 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 महुआ का जूस भाई कुछ होता है ये बताए है हमको तो पता ही नहीं कि महुआ में जूस निकलता है लेकिन महुआ का जूस भी लोग पीते है वड़ी खतरनाक चीज है हो साउधानी से सुनना जरा ध्यांग से सुनना बहुत अच्छी बात बता रहा हूं क्योंकि आज अभी तो पौने 6 हुआ है सबा 6 वजे तक बोल दूंगा ठीक है ना और कल से थोड़ा फाष्ट करूंगा फाष्ट जो है कल से क्योंकि हम को कहीं जाना तो है नहीं आज भी हम कह से बढ़ती जा रही कल से काफी अब तो जंकिया बढ़ती रहेगी आज तो दूसरा दिन है कथा का यग का तीसरा दिन है लेकिन कथा का दूसरा दिन दूसरे दिन में ही पंडाल काफी भर गया है लेकिन तीसरे दिन से तो ये पंडाल में जगए भी नहीं मिलेगी तो कोई बात नहीं है सामने जगह खाली है बैठने की परियात दोस्ता है बिस्तार के लिए जगह खाली पंडाल के बाहर पड़ी है तो कहीं कोई दिक्कत होने वाली नहीं सड़क का किनारा है बढ़िया जगह है बहुत अच्छी जगह पर पानी की सुन्दर विवस्ता है देखो वो तो तो कहा पियो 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 कहे भोले बाबा बचाओ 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 तो भोले बाबा बोले क्या करें बताओ यही तो समस्या है बचाने के लिए आप बुलाते हो और फिर कहते हो बिस पियो बिस पियो समस्या इसी बात की है कि नहीं बिस्पियो एक और बड़िया बात याद आगई ये संसार जो है इसमें कितना प्रपंच है ये संसार किसका है किसके लिए है क्या कर रहा है किसके लिए जी रहा है संसार में क्या क्या हो रहा है ये संसार का प्रपंच एक बार क्या हुआ एक व्यक्ति बोला एक महत्मा से बड कौनों बाते हैं तो एक व्यक्ति बोला बोला महात्मा जी से कि महाराज हमारी इच्छा है कि हम आपकी सेवा करें महात्मा ने कहा कि पहले ये वताओ घर-परिवार है कहें महाराज घर-परिवार पत्नी बच्चे हमने सब देख लिए लेकिन एक ही बात समझ में आई क्या ही समझ में बताओ कहें एक ही बात पूरे परिवार की समझ में आ रही है भ्राता पिता पूत्र या रधंगी यह सब है स्वारत के संगी बोले बीच ही मिले बीच चल जई है और समय पर पर काम न आई है द्मने महराज आपकी सर्ण में हैं आपके द्वारा दिया हुआ भक्ति ज्यान वैराग से यूख्त जो आसिरबाद हमें प्राप्त होगा वही मेरा साथी बनेगा वही मेरा उत्धार करेगा वही मेरा कल्यान करेगा इसलिए्ए सब wear कह सुनना चाहिए चाहिए बुढा चाहिए खथा से कषिर को बंचित नहीं रहना चाहिए तो उसने काम हराज हम आपकी सर्णमे आपकी सेवा करेंगे घर के लोग आगे कहें महात्मा जी पत्नी जवान थी पत्नी ने कहा कि आप मेरा फैसला करिए ये मेरा पती है और अभी मेरी उम्र क्या है जवानी है और ऐसी अवस्था में आप इसको साधू बनाओगे महत्मा बोले बिल्कुल नहीं बनाएगे हम क्यों साधू बनाएगे भी ये जगड़ा पकड़ा हमनी लगड़ा ले जाओ अपने पती को महत्री बोली महराज हम जानते हैं कि कितना कश्थ हुआ पालन पोशन में और घर छोड़के यहां आगिया और आपने कह दिया साधू हम अमने का हमारा मतलब साधू साधू ने कर ले जाओ ले झाओ अपने घर ले जाओ लेकिन घर लेगा इसा उसको फिर ओसकान नहीं लड़ा लोटके फिर महत्मा के पासre zh महात्मा जी ने का एक बात बताओ तुम बार-बार मेरे पास क्यों आ जाते हो कहें महराज परिवार का मोह हमको यहां से घर ले जाता है और आपका ज्यान का आकर्षन मुझे आप तक खीच लाता है अब हमारी ऐसी कंडिशन हो गई कि हम इधर की इधर जाएं कि उधर जाएं दुचित कब हूँ परितोष न लेहीं इसलिए आप ही बताओ मेरा कल्यान कैसे होगा इस परिवार से कैसे पिंड़ छूचे महात्माने का पहली बात तो यह है कि अगर तुम दायत लिये हो हाथ में तो ग्रहस्ती का नरवाह करना चाहिए दोको भाई एक बात बताएं अगर किसी ने ग्रहस्त जीवन अपना लिया है तो उसे ग्रहस्ती का ठीक से नरवाह करना चाहिए और जब ग्रहस्ती का निर्वाय ठीक से हो जाए, बेटे समानले के लायक हो जाएं, तो भले ही आप बानक प्रिस्थ अवस्था में प्रवेश कर जाएं, इसके बाद आप सन्यस्थ अवस्था में प्रवेश कर जाएं, ये अलग-अलग इस्थितियां हैं, लेकिन प्रथम द दुख मिल रहा है तो हम घर छोड़के भाग जाएंगे चाहे सुख मिले और चाहे दुख मिले आपका धर्म ये कहता है कि आप पूर्ण रूपे निर्वाह करें और जब तक बेटे सक्षम मना हो जाएं तब तक उनके संरक्षग बन करके उनका संबर्धन करते रहें ये धर्म कहता है ये धर्म महात्मा ने कहा कि देखो एक बात बताएं तुम अभी घर जाओ और बार बार यहां आने की कोशिश मत करो कहें ठीक है माराज नहीं करते हैं तब तक एक अब बिवाहित व्यक्ति आगया ये तो बिवाहित था जिसको महात्मा ने का आप घर जाओ अब बिवाहित आया बोले माराज हमारे साथ तो पत्नी नहीं है माता पिता जरूर है भाई बंधू है लेकिन पत्नी तो नहीं है हमार सकते हैं आप हमें बना लीजिए साधू महत्मा बोले ऐसा है कि माता पिता से अग्या ले लो अगर वो कहद है तो बनाएं भले ही तुम्हारा विवाय नहीं हुआ है लेकिन माता पिता से पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए जाओ पूछके आओ माता पिता से पूछ बेचो बीडी बिंडल बेचो गुटका ये भी बेचो लेकर साधू पता नहीं क्या बात है भाई कई साल हो गए कोई साधू बनने को तयार ही नहीं भी साधू की फैक्ट्री अब खाली होने वाली है हां बैसे टंप्रेरी साधू तो ए मेकव एकप करके अपड़ा कपड़ा चाल जाएं एलग बात है ऐसे तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन साधू नहीं मिलते असली साधू ollut मुश्किल की बात है क्यों वह यहाbla ऐसे पहली दात तो यह न सिझा टो कम सन्तान सुखी इन्सान यही नारा दिया था न, कम संतान, सुखी इनसान अब कम संतान में माबाप, बच्चे का बिवाय करेंगे कि बाबा बनाएंगे बाबा बनाएंगे कि गरस्ती बनाएंगे बिवाय करेंगे गरस्ती बनाएंगे अच्छा और एक इस्थिती और आ गई उसमें भी प्रतिवंद लगा दिया गया क्या कम संतान सुखी इंसान उसमें भी कंडिशन हम दो हमारे भी दो अच्छा ये एक बात बताओ हम दो हमारे दो यनि दो चाहे बेटा बेटी हो और पती पतनी तो चार नहों गए माबाप हो गए और बच्चे दो हो गए चाहे बेटा हो हम दो हमारे दो लेकिन एक बार बताओ ओ ए नारा देने वालो तुमने ये बिचार नहीं किया कि हम दो हमारे दो माबाप कहां जाएंगे माबाप कहां जाएंगे हम दो हमारे दो माबाप को घर से बाहर कर दो यह नारा दिया जाता है अरे माबाप को भी जोड़ लिया करो केवल हम दो हमारे दो में काम नहीं चलेगा मावाप है उनकी विवस्था करना उनकी देखरे करना बोलो ये धर्म कहता है कि नहीं कहता है इसलिए उनकी विशेष विवस्था करो उनको तो ऐसे रखो जैसे हाथ में व्यक्ति को धन मिल जाए और वो धन कंजूस के हाथ में आ जाए बिना प्राण लिए हम देने वाले नहीं हैं ऐसे ही मैं कहता हूँ कि माबाप को प्राणों से भी ज़्यादा महत दो उनको प्यार से समाल के रखो इन हाथों से उनकी सेवा करो ये मेरा कहने का धात्परी है महत्मा ने कहा तुम माबाप से आग्या ले आओ माबाप से आगया लेने गया तो माबाप में सीधा कह दिया कि नहीं नहीं अभी उम्मीद है साधी की अभी क्या है वेटा तुम 35 रनिंग चल रहे हो अभी 35 साल रनिंग निकला 35 तो अभी क्या है उम्मीद है अभी उम्मीद है लेकिन मावापने उसको जाने की आग्या नहीं दी, भाण्यों ने भी कहा तुम मत जाओ, क्यों खेती कौन समा लेगा, खेती तो तुम ही समा लोगे, इसलिए तुम को खेती ऐसे जिनका विवाय नहीं होता था घर में उनको मालिक बना दिया जाता था, उपाते रहें उसको, उसी में जिसका विवानी होता था मालिक उसी को बना दिया जाता था कि ये सब खेत खलियान भी देखेगा और पूरी विवस्था भी समालेगा और इसी खेती खलियान में वो फसा रहे अपनी जिंदगी लेकिन वो पता नहीं भगवान की कृपा थी उसने सब को छोड़ छाड़ दिया फिर घर के लोग आ गए मात माने का वेक काम कर मेरी बात मान तुझे हम सादू इसलिए बना सकते हैं कि तु बारबार मेरे पास आता है तेरा ब्यवाहिक जीवन नहीं है इसलिए तु सादू बनने लायक है लेकिन घर के लोग पिंड नहीं छोड़ रहे हैं तो मैं एक बात बताता हूं तुझे मेरे अंसार चल अभी तु घर जा लेकिन बेटा एक हपते की ट्रेनिंग में दे रहा हूं प्राणायाम की और प्राणायाम में सांस का साधना ये मैं तुझे बता रहा हूं और लंबी सांस को खीच जाए गा इतना आम प्राणायाम में तुझे बताए देते एक हपते प्राणायाम करवाया ऐसा अभ्यास की सांस लंबी खीच कया कहे कि अब ठीक है घर में जाना और प्राणायाम क नारी नहीं मिल रही है अब क्या है वोली हमारी तरह से जवाब है कि कोई उपशार नहीं है याद रखना उसको उठा के गुरुजी के पास ले गए उसे कहे गुरुजी समालो आप इसको अर्पित कर रहे अब देखा आपने ये संसार है प्राण थे तो हमारा है प्राण निकल गए तो गुरुजी का देखा आपने कहे गुरुजी समालो अगर प्रान बापस आ जाएं तो आप ही का है गुरूजी हम लोगों के हाँ से तो गया महत्मा ने का अच्छा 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 तो क्या चाहते हूं कहिए चाहता हूं अच्छा महत्मा ने ये कहा था बेटा जब तुम लंबी सास खीचोगे हमें बुलाया जाएगा तो हम दूद में एक भबूद डालेंगे और तुम कान से सुनना और ये कहूंगा जो इसको पिएगा वो मर जाएगा ये जिन्दा हो जाएगा लेकिन तुम सुनते रहना बात को कौन पीता है अब देखें प्रेमी कौन है कौन पीता है बस ले गए महत्मा के पास महत्मा ने का ये औशदी है इसको पिला दो इससे वो जीवित हो जाएगा लेकिन सर्थ है क्या इस औशदी को जो पिएगा वो मर जाएगा लेकिन मरा हुआ जिन्दा हो जाएगा तो वो भभूत थी हो तो गाय के दूद में यो गुरी है मात्मा ने का पी हो मां से कहा मां पी तू भी तो कहती हम पीने को तो तैयार ही मेरा बेटा है लेकिन इस बुरहे का क्या होगा मतलब पती का तो ठीक है वो पती के लिए जी रही है भई बात तो यही है कि पती की सेवा कौन करेगा तो पती के लिए जी रही है अब बुर्य से कहा कि तुम पीलो तुमारा बेटा है तुम बाप हो कहे कि हम पीने को तो पीलेते लेकिन इस बुर्या का क्या होगा तो बुड़िया बुढ़े के लिए हो गुड़ा बुड़िया के लिए दोनों ने अच्छा भाई से कहा तुम पीलो कहे गुरू जी एक बात बताओ भाई भुजा होता है मैं पीलूंगा ये भाई जीवित हो जाएगा लेकन भाई तो दुनिया से एक चला जाएगा अखर एक भाई तो चला ही जाएगा कहा हाँ ये बात भाई भी पीने को तैयार में हुए फिर कहा कोई है ऐसा जो इसे जिन्दा करने के लिए इस मौत को सुईकार करे किसी ने मौत को सुईकार नहीं किया महत्मा जी ने कहा कि अब हमारे उपर दो सार उपर मत करना माँ बाब भाई समने महत्मा के चर्ण पकड़ी कहा आप ही पी जाओ महाराज आप तो साधू हो लेकिन एक के प्राहन तो बचेंगे महत्मा बोले हमें तो पीना ही पड़ेगा अब महत्मा जानते थे इसमें भवूत है केवल और कुछा ही नहीं इसमें क्या है भवूत है मैं तो पी जाओंगा अब हमको तो पीना ही पीना हमारा चेला है हमारी सेवा की है तो हमें तो पीना ही है मातमा जी ने जैसे ही कटोरा उठाया हर हर महा देव कह करके जैसे प्रिया याद रखना दो थपड मारी उसको उठ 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 के तयार हो गया बोले देखो अब ये किसका है मा का है कि बाप का है कि भाई का है कि जमीन का है कि जाजात का है उसी समय बो बोल पड़ा हम भगवान के हैं और गुर्दे भगवान के हैं और किसी के लिए हम भगवान के हैं और गुर्दे भगवान के हैं तो कहने का तात परी मेरा ये है प्यारे कि करतब यदी मिला है तो उस करतब को पूरा करो पहले हमारा कहने का मतलब कर्तब यदी कोई हाथ में आ गया है तो इसको पूरा करना चाहिए तब भगवान की प्राप्ति के लिए पूर्रूपेन संकल ले लेना चाहिए और कर्तब करते हुए भगवान का इसमरन सदा करते रहना चाहिए ये भी धर्म कहता कर्तब के समय भी भगवान को भूलना नहीं चाहिए कर्तब करते हुए भगवत नाम इस्मरन सदा करते रहना चाहिए भगवान आपके साथ रहेगा आपके हांट में रहेगा और आपका काम भी करेगा ये विश्वास की आवस्षक्ता है तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि वसिष्ट जी महराजी ने कहा कि इनके नाम अने कनूपा इधर कथा चल रही थी भगवान संकर वाली कि संकर जी प्रगठ हो गए कहा महराज आप पी जाईए इसको बगवान संकर ने कहा हाँ पुशिष करता हूँ लेकिन पारवती जी ने कहा महराज आप यदि बिस को पीएंगे तो परिणाम क्या होगा ये मैं जानती हूँ ये भले ही देवता है दैत है देवता है ये कह रहे हैं आप पी जाईए पी जाईए लेकिन आप पीएंगे तो परिणाम खुगतना मुझे पड़ेगा मैं आपकी पत्नी हूँ बगवान संकर ने कहा पारवती अगर मैंने बिस नहीं किया तो ये संसार जलके खाक हो जाएगा ये संसार जलके खाक हो जाएगा पारवती जी ने कहा महराज ये संसार खाक हो जाएगा लेकिन मेरा पती भी तो अस्तित खो देगा आप मेरे पती हैं जहर पी करके आपका अस्तित कहा जाएगा भगवान संकर में का सुनिये मैं मौत पर विश्वास नहीं करता हूँ ये काल तो मेरे चर्णों का दास है काल क्या है मेरे चर्णों का दास है क्योंकि मैं महा काल हूँ लेकिन एक बात बताओं मैं अपने तपके बल पर बिस नहीं पूँँगा अगर बिस भी प्यूँँगा तो राम राम कह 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 बिस प्यूँँगा राम नाम के बल पर क्योंकि जाको राखे साहियां मार सके न होए बाल लबाका कर सके चाहे जो जग बहरी होए इसलिए मैं प्यूंगा और जैसे ही नारग जी ने का महराज आप ही महादेव भनेंगे संसार में और कोई महादेव नहीं होगा जैसे ही बिस्की धार सियूजी की तरफ आई तो सियूजी ने इस मुद्रा में हाथ कर दिये और जैसे ही बिस्की धार हाथों पर आई और गहन करने के पहले ही भगवान संकरने का राम और जैसे कहा राम तो पहले राम और फिर गया बाद में बिस्क एक घूट चला गया बिस्का फिर कहा राम फिर एक घूट बिस्का तो याद रखना पहले गया राम फिर गया बिस्क और बिस्क और राम दोनों मिल गए सियूजी को मिल गया बिस्राम क्या मिल गया विस और राम मिला दो तो क्या बन जाएगा जल्दी बोलो विस और राम दोनों मिलें तो क्या हो जाएगा विस राम सी उपावा विस राम पूरा गत गत करके पी गए संकर जी ने का वा आनन दाव या एक हम नहीं पीजाते है थोड़ा सक्ति लेकिन अब बचा ही नहीं हम यह पी सकते थे हम लिए जानते है भंप इस से गुलता है पहिते चै Reid projets जी लोख हम फिष्था से पहुंगते पर नहीं करें हैं फिर निक लें भी तो पीोगे का ने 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 अब तो हो गई लीला ने पड़ गई है अब को ही आग तो यह राम का प्रभाव है भगवान शिर राम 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 कहते हुए बिस्पान कर गए तो राम के नाम की बड़ी महमा है भगवान संकर जानते हैं राम नाम की महमा बस इस जीने का जो आनंद सिंदु सुखडासी और सीकर तें त्रैलों के सुपासी सो सुखधाम राम असनामा और अखले लोग के दायक बिश्रामा जो आनंद सिंदु सुखडासी सीकरते हैं त्रैलों के सिंदु हैं और हे दसरत संसार को आनंद देते हैं तो दसरत जीने का कि आनंद के ये सिंदु हैं और संसार बड़ा है और जब आनंद बाटते होंगे तो इसमें बचता क्या होगा संसार को आनंद देना है पूरे बाटना है और सब आनंद लुटा दे तो आनंद बचेगा क्या अरे वोले तुम इनके प्रभाव को नहीं जानते हो जैसे आनंद के सिंधू में अब देखिए कि सी करते हैं तरही लोग सुपासी, एक सीख होती है सीख, सीख तुमारे यहां 36 गड़ में किसको कहते हैं सीख, अरे जो पत्ते में लगी पत्ता जिससे विक्षित होता सीख पतली पतली सी होती है ना, सीख उसको क्या बोलते हैं बता दे भईया 36 गड़ी में, मैं समझा दू तिनका चलिए तिनका तिनका अर्थ निकलाया वही सी पतला पतला तिनका सी चलो आप समझ में आ गई पतला पतला तिनका जो होता है वो होता है सी जैसे घास उपर खड़ा हो और घास समूर के साथ उगता है लेकिन उसमें से एक भाग चलिए प्रमान मिल्या सी जैसे अगर बती बंती है ना गर बती तो बास की पतली पतली डंडी होती है उसमें मसाला लगा रहता है धूब लगी रहती है तो उसको क्या कहते हैं बास की पतली डंडी को अब नहीं बता पा रहे हैं उसी को सीख कहते हैं उपतली पतली रड़ी अर्थात तिनका जो एक होता है पतला पतला उसको सीख कहते हैं अब आप समझना इस बात को कि समुद्र में सीख पतला तिनका डालो और फिर निकालो अब जब निकालोंगे तो ऊसमें से जो जल कसेष लेस्मात्र होगा जो बच जायेगा समझ गए हो कुनी आपकितना बचेगा कलपना करो नामहीं मात्र नहाया है क्यों भए बो भी तिनके में तो कितना तो नेसा में तो न में। सिंदू में एक तिनका डालिए और तिनका निकालिए और जैसे वह आनंद के सिंदू से तिनका निकलेगा और तिनके को निकालने के बाद जो आनंद सिंदू का सेस उसमें लगा रह जाएगा बस मात्र वही आनंद से सारा संसार त्रिप्त हो जाएगा आनंदित हो जाएगा ये विसेष्था इनकी है पूरा संसार उतने ही आनंद से त्रिप्त हो जाएगा क्या बात है जो आनंद सिंधु सुखडासी और सीकर तैं त्रैलोक सुपासी सो सुखधाम रामस नामाम और अखल लोक दायक भी शामाम इसलिए इनका नाम राम है अच्छा इनका नाम राम और जो बगल में हैं काय तो देशु भरन पोशन कर जोई और ताकर नाम भरत यस होई संपूर बिसु का भरन पोशन संपूर बिसु का भरन पोशन यदि होता है और होता रहेगा तो वो जो पुत्र के रूप में, दुतिये पुत्र के रूप में तुमें दिखाई दे रहे हैं भरत, याद रखना वो भरत नहीं है, फिर क्या है, कहा वो स्वयम जो है, आज राम कौन है, बैकुन थादी पती नाराय, बैकुन थादी पती विश्नु ही राम है, और छीर अगर में निवास करने वाले से साई विष्णु भरत हैं इसलिए इनके द्वारा संपूर्ण विष्णु का भरन पोशन होगा इसलिए विष्णु भरन पोशन कर जोई ताकर नाम भरत यस होई यह भरत हैं अच्छा अब आप देखीज़ा नाम होना चाहिए था तीसरे नमर पर नाम रखना चाहिए था लक्षमण का क्योंकि पहले जन्म हुआ राम का, इसके बाद जन्म हुआ भरत का, और इसके बाद जन्म हुआ लक्षमण जी का, और लक्षमण जी के तुरंत बाद जन्म हुआ है सत्रुवन जी का, तो नाम होना चाहिए था तीसरे नम्मर पर लक्षमण का, लेकिन तीसरे नम्मर पर नाम किसका र काँ